हाँ, जय हिंद फ्रेंड्स, सिद्धार्थ भैया के इस एपिसोड में आप सभी का स्वागत है। adda247 पे आज जिक्र होगा अब की बार PoK में मोदी सरकार। PoK मतलब क्या? Pakistan-occupied Kashmir, यानी कि LoC। अब ये सवाल क्यों आ रहा है? आखिर आ, हमारे जो Defence Minister हैं श्री Rajnath Singh जी, वो एक दफा नहीं कई बार ऐसा बोल चुके हैं कि हमारे लिए PoK को हासिल करना उतना मुश्किल नहीं है और हम उस टाइम भी कर सकते थे, अब भी कर सकते हैं और आने वाले टाइम पे भी हम इस PoK को पार कर सकते हैं। ऐसा क्यों कहा, कब कहा और क्या इशारा था किसके तरफ, ये सब हम लोग जानते हैं। आपका क्या राय है? भारत इस सिचुएशन में है अभी कि वो लिटरली PoK को मतलब सीमा पार करके PoK कब्जा कर ले, Pakistan-occupied Kashmir जो है? कमेंट करके बताइए, Pakistan से भारत क्या PoK ले सकता है? आप कमेंट करके अपनी व्यूज बताइएगा। मीनवाइल ये हमारा इंस्टाग्राम का क्यूआर कोड है, आप इसको स्कैन कर सकते हैं फॉर कोई भी अपडेट होती है या कोई टॉपर आ रहे हैं या फिर कोई इंफॉर्मेशन है, इंस्टाग्राम के जरिए कर सकते हैं। साथ ही में हम लोग संडे को एक बहुत बड़ा वेबिनार करने वाले हैं इस संडे को, और इसीलिए कमेंट सेक्शन में टेलीग्राम का लिंक दे रखा है मैंने और फॉर्म दे रखा है, उस फॉर्म को फिल कर दीजिएगा और अपने स्पेसिफिक क्वेश्चंस वहां पे मेंशन कर दीजिएगा कि आपको किस तरीके की प्रॉब्लम हो रही है, क्या क्या समस्या हो रही है आपको यूपीएससी की तैयारी में स्पेसिफिकली अगर हम बात करें। ये मेरा एक इनिशिएटिव है जिसको हम सलाह के नाम से कहते हैं। सवाल आपका, जवाब हमारा, मेरी एक सलाह रहेगी आपको one to one personal mentorship में। तो फॉर्म फिल कर दीजिएगा, टेलीग्राम लिंक फॉलो कर लीजिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, ठीक है। इस संडे को 10 बजे सुबह, ठीक है। चलिए, हर तरफ चर्चा में आ गए जैसे ही Defence Minister Rajnath Singh ने यह बात कही कि हमारे लिए PoK को कब्जा करना एक बाएं हाथ का खेल है, मतलब तुरंत हम कर सकते हैं। वैसे ही न्यूज मीडिया में सिर्फ खबरें फैल गई कि Rajnath Singh warns Pakistan on Kargil Diwas. तो बेसिकली 26 तारीख को, 26 जुलाई को कारगिल दिवस मनाया जाता था और 26 तारीख को हम कारगिल दिवस के बारे में जानेंगे, LoC के बारे में जानेंगे हल्का सा, और उसके बाद फिर PoK के भी बारे में हम हल्का सा पढ़ेंगे। तो तीन इंपॉर्टेंट वीडियो, तीन इंपॉर्टेंट इस वीडियो में बातें होंगी। साथ में ready to cross LoC if needed, Rajasthan at Kargil wall memorial. Ladakh में स्पीच देते टाइम पे इन्होंने इसी साल में दूसरी बार ये बात कह डाली। If provoked, India ready to cross LoC, Rajnath at Kargil memorial. देखिए, अगर उकसाया जाएगा तो तुरंत हम कब्जा कर लेंगे, ठीक है। तो ये है वो सिचुएशन, ये वो मंजर है जब इन्होंने ऐसा कहा था। तो हम चलते हैं, वाकई में क्या ऐसा लगता है कि हम कर सकते हैं क्या, ठीक है। India could have cross the LoC and will do if needed, Rajnath Singh on Kargil Vijay Diwas. ये जुलाई का ही है, तभी का माहौल है, ये इमेज आप देख सकते हैं, ठीक है। अब पॉइंट वाइज समझते हैं हम लोग कि बेसिकली था क्या, मुद्दा क्या चल रहा था। India could have cross the LoC during Kargil conflict. Kargil conflict कब हुआ था? 1999 में। उन्होंने कहा कि उस टाइम भी हम कर सकते थे, ठीक है, 1999 में भी, हम आज भी कर सकते हैं और आने वाले टाइम पे भी इतना पौरुष है, इतना सामर्थ्य है कि हम कर सकते हैं, ठीक है। डिफेंस मिनिस्टर ने 26 जुलाई को यह बात Kargil Vijay Diwas लद्दाख के द्रास वाले एरिया में कही, ठीक है। उन्होंने यह भी कहा कि इंडियन फोर्सेस डिड नॉट, आज तक भारतीय नौजवान और भारतीय सैनिक मिलिट्री आर्मी LoC को आज तक इसलिए क्रॉस नहीं की है क्योंकि हम शांति चाहते हैं, हम पीस लिविंग लविंग कंट्री है, हमने अपने मूल्यों पे काम किया है, हम धोखाधड़ी नहीं करते हैं, हम इंटरनेशनल लॉज को फॉलो करते हैं। और आज हम ये भी देखेंगे कि वो किस इंटरनेशनल लॉ की बात कर रहे हैं Rajnath Singh जी, ठीक है। और स्पीच के टाइम देते वक्त इन्होंने Paramvir Chakra awardee captain Vikram Batra, captain Manoj Pande, Vir Chakra awardee lieutenant colonel R Viswanathan, captain Jinu Jojai Gogoi, captain Vijayant Thapar and Subedar Manik Singh को भी ढेर सारी श्रद्धांजलि देते हुए, उनको नमन करते हुए, उनके बलिदानों को स्वीकार करते हुए आगे बात रखी। उन्होंने यह भी कहा, He also made special mention to the flight lieutenant Gunjan Saxena, जिसपे एक मूवी भी आई थी, गुंजन सक्सेना, एंड श्री विद्या रंजन, जिन्होंने एक एक्सेप्शनल कर्टसी दिखाई थी कहां पर? कारगिल वॉर में, ठीक है। दो इंपॉर्टेंट चीजें आपको मैं बताना चाहता हूं यहां पे, ये कि ये सभा भी बैठी थी तो जहां पर ये चर्चा हो रही थी वहां पर इन्होंने Pakistan को तंज देते हुए इन्होंने कहा था कि भाई आप अपना घर संभालिए, जिस तरह के हालात आपके जगह पे है ना वहां पर हैं, उसमें कुछ भी हो जाए तो हमें आश्चर्य नहीं होगा। मतलब ये Pakistan को कह रहे थे भारतीय डिफेंस मिनिस्टर, ठीक है। अब हम लोग आते हैं यहां पर, ये है हमारा पूरा जो सबसे मोस्ट कंट्रोवर्शियल विवादित एरिया है भारत का, वो है Jammu एंड Kashmir का वो एरिया। ये वाला एरिया भाई हमारा चाइना को दे दिया था उन्नीस सौ बासठ वाला जो युद्ध हुआ था, ठीक है। आ, उसके बाद फिर ये है Pakistan-occupied Kashmir, PoK, ये वाला एरिया जो है ये हमारा पूरा लद्दाख रीजन है, ये श्रीनगर, ये हमारा Jammu Kashmir, ये है कारगिल, यहीं पे हुआ था और इसको डिटेल में अभी हम आगे चल के देखेंगे, ठीक है। कारगिल वॉर 1999 में हुआ था, कारगिल वॉर 1999 में हुआ था, बेसिकली कारगिल कॉन्फ्लिक्ट के नाम से, ठीक है। मुझे पता है कि हमने वीडियो 26 जुलाई को लेनी चाहिए थी, लेकिन दो दिन बाद इसकी इंपॉर्टेंस क्या है वो आज पता चलेगी आपको, ठीक है। कारगिल कॉन्फ्लिक्ट के नाम से जानी जाती है। ये भारत और Pakistan सैनिकों के बीच में लड़ाई की गई थी। ये मई से लेकर जुलाई तक का पूरा मसला यहाँ पे था। 1999 में ये पूरा किस्सा हुआ था और जहां पर ये हुआ था वो आज के टाइम पे LoC कहा जाता है उसको। भारत भारतीय मिलिट्री ने इस ऑपरेशन को ऑपरेशन विजय नाम दिया था। भारतीय मिलिट्री ने इस ऑपरेशन को ऑपरेशन विजय नाम दिया था और वहीं Indian Army, क्योंकि उस टाइम पर इंडियन एयरफोर्स ने काफी सपोर्ट किया था इंडियन मिलिट्री को, तो इंडियन एयरफोर्स ने इसका नाम दिया था ऑपरेशन सफेद सागर। ये तो सबको याद है ऑपरेशन विजय, लेकिन ऑपरेशन सफेद सागर बहुत कम लोगों को पता है, तो इसलिए हमने इस वीडियो में इसका जिक्र किया है। ठीक है, ये कॉन्फ्लिक्ट जो है वो ट्रिगर हुआ था कि Pakistan के कुछ हिस्सों में से कुछ कहा जा रहा है मिलिटेंट्स आ रहे हैं, और जब मिलिटेंट्स की आड़ में कई सारे ऐसे वहां के खुद सैनिक आ रहे थे हमें क्या करने भाई, पोजीशन को कैप्चर करने। उनको लगा कि भारतीय भारतीयों को, मिलिट्री को यहां बताया गया कि कश्मीरी मिलिटेंट आ रहे हैं तो उसमें कोई दिक्कत नहीं, लेकिन जब उनके हाथ में हथियार देखा गया, उनके हाथ में वो बंकर देखे गए, बड़े बंदूक देखे गए, लॉन्चर देखे गए, तब पता चला कि ये मिलिटेंट नहीं है, ये तो भाई ये कैप्चर करने आ रहे हैं हमारे इंडिया की इस साइड को। ठीक है, तो 26 जुलाई 1999 को Kargil Vijay Diwas मनाया गया, ऑपरेशन सफेद सागर मनाया गया था। ठीक है, सो बेसिकली अभी आगे थोड़ा सा एक्टिविटी क्या हुई थी वो मैं आपको बताऊंगा, लेकिन इन्वेस्टिगेशन जब हुआ ना तो पाकिस्तानी पीएम ने उस टाइम पर यह मना कर दिया था कि नहीं, हमने नहीं किया है। Pakistan के पीएम ने मना कर दिया था कि हमने नहीं किया है। उन्होंने ब्लेम डाल दिया था उस वक्त के पैरामिलिट्री फोर्सेस के जो हेड थे जनरल अशरफ राशिद, उन्होंने इस तथाकथित कारगिल अपने तरफ से भेजे जो जाने के लिए व्यक्ति थे उनको भेजा है। Pakistan पीएम सेफ है। Indian Army later suppose Indian Air Force recapture the majority of the position at the, क्योंकि ऑपरेशन सफेद सागर आ गया था तो हमारे सैनिक बहुत लंबे टाइम तक थे, क्योंकि उनको अंदाजा नहीं था कि इतने सारे लोग उस तरफ से आ जाएंगे। तो लड़ते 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 फिर ऊपर से ऑपरेशन सफेद सागर आया, जिसमें कि गुंजन सक्सेना एक बहुत बड़ा रोल और उनके साथ प्ले किया गया था। ठीक है, facing international diplomatic opposition, Pakistan forces withdraw from all the remaining India's opposition along the LoC। क्योंकि बिना बोले आया जा रहा था, बिना बोले सब आ, आ, एक तरीके से गद्दारी ही हुई, चोरी छुपे आके हमला कर देना। और जब मामले का पर्दाफाश हुआ तो Pakistan ने तो पहले ही इनको लगा दिया ब्लेम कि भाई इन्होंने किया है। ठीक, उसके बाद इंटरनेशनल बॉर्डर्स भी थी और इंटरनेशनल जो नियम कानून है उससे Pakistan डरा हुआ था। ऑलरेडी Pakistan लोन में था आईएमएफ के, ऑलरेडी Pakistan ढेर सारे लोन में था, है ना।
ये किस्सा देखते हैं, ये मैप, इस मैप को समझिए, ठीक है। ये पूरा मैप आपको दिख रहा है, ये सेम मैप है जो हमने हमने अभी दिखाया था आपको, ठीक है। सबसे पहले ये हमारा आता है, ये LoC है, ये dot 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 देख रहे हो आप, ये पूरा रेड का LoC बना हुआ है। ये है हमारा कारगिल, ठीक है, और ये हमारा लेह लद्दाख है, ये बटालिक है, और इस साइड में पूरा सियाचिन इधर चला जाएगा काराकोरम पास। अब आपको आइडिया लग गया है, ठीक है। हुआ ये था कि 6 मई को सबसे पहले आर्मी ने कुछ नोटिस किया, आर्मी के कुछ जवानों ने पेट्रोल करते टाइम ये नोटिस किया कि 9 से 10 इन्फिल्ट्रेटर्स जो है वो ईस्ट ऑफ बटालिक, मतलब कि ये बटालिक है, इसके इधर से लगभग 200 से 250 के झुंड में कोई ना कोई आ रहा है। इन लोगों को शक हुआ। फिर 7 तारीख को Pakistan artillery fires on Indian patrol, जैसे ही ये लोग यहां पहुंचे वो इंडियन पेट्रोल पे फायर करने लगे, तो इनको शक जो है वो यकीन में बदल गया। 8 तारीख को क्लैश बिटवीन ट्रूप्स एंड दोनों में क्लैश हो गए, ठीक। उसके बाद 9 तारीख को फिर यहां द्रास में इनको लगा कि heavy Pakistani shelling damages ammo dump in Kargil, मतलब कि यहां पे कारगिल बिल्कुल जो बॉर्डर है वहां पे हैवी डिस्ट्रॉय हो गया था भारतीय सेना का। और रही बात 10 से 14 तारीख मई में infiltrators noticed in Dras, Kaskar and Poram Maksho in valley. तो भारत के जो द्रास एरिया है ना, जहां से अभी आ, आ, Rajnath Singh जी ने स्पीच दी है खड़े होके, वहां पर लगभग 60 से 80 इन्फिल्ट्रेटर्स आके खड़े थे। तो सब लोग शॉक थे उसके मामले में। उसके बाद फिर 14 तारीख को फ्लशिंग आउट ऑपरेशन बिगिंस। तो 14 तारीख मई से ये धीरे धीरे ऑपरेशन चालू हुआ और लगभग 26 तारीख को फाइनली ऑपरेशन विजय मनाया गया, ऑपरेशन सफेद सागर मनाया गया। तो लगभग ऑलमोस्ट ये दो महीने से भी ज्यादा ऑपरेशन चला जिसमें कि भारत की जीत हुई। अनफॉर्चुनेटली हमने बहुत वीर शहीद हो गए थे, लेकिन आज वो ना होते तो शायद कुछ हिस्सा भारत का आज कट चुका होता, है ना। रही बात what is the line of control क्या होता है, LoC क्या होता है। देखिए लाइन ऑफ कंट्रोल ये एक मिलिट्री कंट्रोल लाइन है भारत और Pakistan के बीच में। भारत और Pakistan के बीच में जो सरहद है वो है मिलिट्री लाइन ऑफ कंट्रोल। और वो military of line of control जो है वो इंटरनेशनली रिकॉग्नाइज्ड नहीं है, आपसी समझौते से है, ठीक है। जब कारगिल भी हुआ था, जब इनफैक्ट जो हमारा शिमला अग्रीमेंट हुआ था, शिमला अग्रीमेंट के बाद आपसी समझौते से ये बात हुई कि भैया हम लोग जो है वो अपने बातों पे अटल रहेंगे, अडिग रहेंगे और अपने नैतिक मूल्यों का पालन करेंगे, इस इंटरनेशनल बॉर्डर्स का पालन करेंगे और कोई इधर से उधर नहीं आएगा, इधर से उधर नहीं जाएगा। लेकिन सन इकहत्तर में ये हुआ, 99 में ही कारगिल हो गया, क्योंकि इन लोगों ने धोखा दिया था, इन लोगों ने ब्रीच किया था, ठीक है। Both nations agreed the ceasefire line as line of control, जिसके बारे में हम लोग यहां पे जाना जाता है, कुछ इस साइड है, ठीक है। And pledge to respect it without prejudice and respect position, जैसा कि मैंने अभी आपको बताया। LoC actually same border line demarcated by Karachi agreement in 1949 which was overseen by United Nation agency. ये सेम चीज है जो कि कराची अग्रीमेंट में बताया गया था, वो कि 1949 में नेहरू जी भी थे उस टाइम पे और जिन्ना भी मौजूद थे, तो उस टाइम पे उनके साथ में ही क्या आया था भाई, कराची अग्रीमेंट। ये है वो कराची अग्रीमेंट की तस्वीरें। तो कराची अग्रीमेंट में भी सेम लाइन ऑफ कंट्रोल की बात की गई थी और उन्होंने स्पेसिफिकली कुछ नहीं बताया था कि ये बॉर्डर जो है वो नॉर्थ में कितने दूर तक है, मतलब ये बॉर्डर जो जा रहा है, है ना, ये लाइन ऑफ कंट्रोल जो है वो कहां तक है, इस साइड में कहां तक जाएगा। इन लोगों ने बस इतना कह दिया था कि यहां से जो एरिया जा रहा है upper Himalaya to the north 1814, बस इतना बोल दिया था, ठीक है। और आगे लोग कहते हैं कि भाई इसको 1980 इसको हम नहीं मानते, पाकिस्तानी कहते हैं कि हम नहीं मानते इसको, ठीक है। ये है वो कराची एग्रीमेंट की तस्वीर और ये है तस्वीर शिमला एग्रीमेंट की जिसमें इंदिरा गांधी आपको दिख रही होंगी, है ना। ये वो न्यूज़पेपर है इंडियन एक्सप्रेस का, जब शिमला एग्रीमेंट साइन हुआ था तो हर तरफ ये न्यूज़पेपर चर्चा में आ चुका था, गांधीज लेटर एनकरेजिंग। लेकिन फिर भी 1999 में तो किस्सा हो ही गया था। तो ये है पूरा कारगिल दिवस के ऊपर एक छोटा सा वीडियो था जो कि आज हमने रिलीज किया है, और उम्मीद है अगर आपको कोई प्रॉब्लम होगी, कोई सिचुएशन अगर आपको समझ में नहीं आती है तो प्लीज कमेंट करके जरूर बताइएगा, है ना। ये है देखिए ये एरिया, ये गिलगित बल्तिस्तान है, Jammu कश्मीर और अक्साई चीन चाइना के लिए है, ठीक है। ये है हमारा Afghanistan, north west frontier, Khyber Pakhtunkhwa, जहां पर कौन गई है अभी, जहां पर वो लड़की अंजू गई है खैबर पख्तूनख्वा, यहीं पर गई है, ठीक। ये है हमारा Pakistan-occupied Kashmir, ये वाला एरिया है जो, ठीक है, ये Jammu एंड Kashmir है, ये वाला एरिया, यही लाइन ऑफ कंट्रोल ऐसे जा रहा है, ऐसे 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 ऐसे, है ना। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक बहुत बहुत शुक्रिया। ये नंबर आप ध्यान रखिएगा, जब भी कभी आपको डाउट होगा इस नंबर पे आप फोन करके आप बात कर सकते हैं कि भाई सिद्धार्थ भैया से हमारी बात करा दीजिए, उनका वीडियो काफी अच्छा लगा था। और पर्सनल मेंटरशिप के लिए, यूपीएससी सिविल सर्विसेज की तैयारी के लिए, है ना। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।